हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे diaphragm टाइप earthan dam. आपको पता होगा क्लास नंबर सत्रह में हम पढ़ाए थे homogeneous type earthen dam, class number अट्ठारह में पढ़ाए थे हम झुंड टाइप earthan dam, आज हम पढ़ेंगे diaphragm टाइप earthan dam. तो देखिए हम जो डाटा है ना ये सेम टू सेम किसका ले लिए हम, diaphragm sorry झुंड टाइप earthan dam का सेम सेम उसी का डाटा लिए हैं। आप देखेंगे वीडियो लास्ट ख़त्म होते होते कि जो तीनों डैम है ना उसका जो बाहरी स्ट्रक्चर होता है सेम होता है, बाहरी स्ट्रक्चर में कोई दिक्कत नहीं होता है, मतलब कोई अंतर नहीं होता है। चेंजिंग कहाँ आता है आपके अंदर के स्ट्रक्चर में। तो I hope आप शुरू से क्लास को देखते आए होंगे। यदि आप सत्रह अट्ठारह नंबर क्लास को देखें तभी आगे का क्लास कंटिन्यू करिए, नहीं तो आप पीछे चले जाइए, सत्रह अट्ठारह नंबर देख कर आइए, उसके बाद ये देखिए। कहने का मतलब अब होमोजीनियस टाइप डैम देख लीजिए, झुंड टाइप, और तब एक क्लास देखिए diaphragm टाइप earthan dam, ठीक है। तो चलिए देखिए अब हम क्या करेंगे, टाइम बचाने के लिए आपका एग्जाम आ गया है, फिर हम उसी चीज़ उसी के तरह इसको ड्रा करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे हम कि सबसे पहले चौड़ाई को ड्रा करेंगे। तो हम वीडियो को जल्दी जल्दी बनाते हैं। चौड़ाई कितना, टॉप विड्थ ऑफ डैम कितना है, छः मीटर। अब स्केल चेंज करना सत्रह नंबर में हम बताए थे, तो छः मीटर को क्या करेंगे, छः मीटर को भाग दे देंगे, मतलब गुणा कर देंगे, सेंटीमीटर में आ जाएगा, और चार सौ से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा, छः सौ सेंटीमीटर चार सौ आ जाएगा आपका डेढ़ मीटर। कितना आ गया आपका, डेढ़ मीटर। चलिए ये हो गया आपका डेढ़ मीटर का, ये हो गया आपका डेढ़ मीटर का टॉप विड्थ है ना, ये हो जाएगा आपका एक दशमलव पाँच मीटर। ओके, अब समझिएगा यहीं से क्या हमको ऊंचाई हमको पता करना है कि डैम की ऊंचाई कितना है। अब डैम की ऊंचाई देखिए तो कैसे पता चलेगा, यहाँ से यहाँ कितना है दो सौ बीस, इसमें से हम दो सौ घटा दें तो पता चलेगा यहाँ से यहाँ कितना है। ये चीज़ आपको निकालना पड़ेगा। एक बात और है कि देखिए आर एल रिलेटेड है ना, ठीक है। तो ये देखिए क्वेश्चन, यहाँ से यहाँ दो सौ, यहाँ से यहाँ दो सौ, सॉरी यहाँ से यहाँ दो सौ बीस, यहाँ से यहाँ दो सौ, तो इसकी ऊंचाई कितना मिली बीस है ना। दो सौ बीस में से दो सौ घटाएंगे तो कितना मिला दो सौ, दो सौ बीस में से दो सौ घटाएंगे तो बीस मीटर है ना। अब बीस मीटर को चेंज कर लेते हैं सेंटीमीटर में, देखिए बीस मीटर सेंटीमीटर दो सौ मतलब सौ डबल जीरो सौ कर देंगे, सौ से गुणा चार सौ से हम भाग दे देंगे तो पाँच मीटर आएगा शायद, बीस चार सौ कितना आएगा पाँच सेंटीमीटर है ना, पाँच सेंटीमीटर। यानी यहाँ से हम कितना देंगे नीचे पाँच सेंटीमीटर, थोड़ा सा हम सॉलिड बना रहे हैं अच्छा लगेगा। कितना आ गया पाँच सेंटीमीटर। ऐसे लाइन खींच दीजिए, हल्का सा लाइन, डार्क नहीं खींचना, ठीक है। अब देखिएगा इधर होता है आपका अप स्ट्रीम, इधर है डाउन स्ट्रीम। अप स्ट्रीम का स्लोप कितना है तीन संबंध है एक, तो इधर आएंगे हम तीन, इधर आएंगे एक है ना। देखिए तीन संबंध है एक का स्लोप हम खींच देंगे है ना, कहीं ना कहीं तो काटेगा नहीं, इस पर काट दिया है ना, इसको बढ़ाए रहेंगे आप, ये कहीं ना कहीं काट दिया, डार्क कर देंगे। डाउन स्ट्रीम का स्लोप कितना है दो संबंध है एक, इधर आएंगे दो, इधर आएंगे एक, एक कितना हो जाएगा आपका दो संबंध है एक। बस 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 पूरा नहीं खींचेंगे अभी, क्योंकि अभी आपको इसमें क्या बनाना है, डैम बनाना है, सॉरी बर्म बनाना है। देखिए बर्म कितना दे रहा है आपका, देखिए दो सौ बारह मीटर है ना बर्म, लेकिन नीचे से कितना, देखिए यहाँ से यहाँ कितना है दो सौ बारह आर एल, आर एल दे रहा है, यहाँ से यहाँ कितना है दो सौ बारह, तो यहाँ से यहाँ कितना है दो सौ, तो नीचे से कितना बारह मीटर है ना, यहाँ से यहाँ दो सौ बारह, तो यहाँ से यहाँ दो सौ घटा देंगे तो बचेगा इसकी ऊंचाई सिर्फ बारह मीटर, तो बारह मीटर को चेंज कर सकते हैं ना, बारह मीटर को तीन सेंटीमीटर आ जाएगा, है ना, है ना, यकीन नहीं होता अपने आप पे, ये कैलकुलेट करना हमको जरूरी है। कितना तीन सेंटीमीटर, नीचे जाएंगे हम तीन सेंटीमीटर पर क्या कर देंगे, टिक कर देंगे और लिख देंगे हम, है ना, हाँ लिख सकते हैं बारह मीटर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बाद में लिखेंगे, है ना। अब यहीं से क्या बना देंगे हम, रोड, ठीक है, क्या बनेगा इधर, रोड बनेगा। रोड कितना है भाई, बस सॉरी रोड तो कैनाल में बनता है, क्या बनेगा, बर्म की चौड़ाई, बर्म की चौड़ाई तीन मीटर है, देखिए बर्म विड्थ से कितना लिखा है तीन मीटर, तो तीन मीटर चले जाएंगे यहाँ से हम, चले जाएगा तीन मीटर, स्केल पे चेंज कर लीजिएगा। उसके बाद फिर वही ढाल दो संबंध एक डाउन स्ट्रीम वाला ढाल चल देंगे, एक कहीं ना कहीं क्या हो जाएगा यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है, हो गया आपका टाइप। अब समझिएगा, है ना, ये हो जाएगा आपका। अब समझिएगा अभी आप क्या क्या चीज़ें बना सकते हैं। अभी आप एफ एस एल बनाते हैं, ठीक है, देखिए एफ एस एल कितना है, नीचे से दो सौ अट्ठारह, इसमें से क्या करेंगे दो बीस घटा देंगे, सॉरी यहाँ से यहाँ कितना है दो सौ अट्ठारह, दो सौ अट्ठारह में से दो सौ घटा देंगे तो अठारह दशमलव दो मीटर, है ना, तो नीचे चले जाएंगे अठारह दशमलव दो मीटर पर और क्या बना देंगे आप एफ एस एल, है ना, पूरा पानी भरने की जरूरत नहीं है, बस त्रिभुज बना के इस तरह कर देंगे, एग्जाम में समझ जाएगा, हो गया आपका एफ एस एल, ठीक है। अब देखते हैं क्या क्या मेरे पास हो गया। R L of N S L बना दिए हैं, सारी चीज़ें हम लिख दे रहे हैं वन बाई वन, ठीक है। ये हो जाएगा आपका, हम्म, ये हो जाएगा आपका आर एल, है ना, थोड़ा सा बढ़ा के लिख दे रहे हैं इधर, इसको मिटा सकते हैं हम, लिख दीजिएगा आर एल कितना लिखेंगे आप दो सौ मीटर, ठीक है। यहाँ भी थोड़ा बढ़ा दीजिएगा, थोड़ा हल्का पेन से, आर एल कितना लिख देंगे आप, कितना है बर्म का आर एल दो सौ बारह मीटर, यहाँ का आर एल कितना हो जाएगा, आर एल लिख दीजिएगा आपका दो सौ बीस मीटर, ठीक है। यहाँ का आर एल कितना हो जाएगा, आर एल यहाँ का कितना हो जाएगा आपका दो सौ अठारह दशमलव दो जीरो मीटर, और तो कुछ नहीं रहा है ना। अब समझिएगा, अब जानते हैं जहाँ होता है यहाँ से हम थोड़ा सा ऊपर चले जाएंगे, क्या बनाएंगे स्टोन का पिचिंग, है ना, पिछले वीडियो में बताए थे, तो थोड़ा सा ऊपर चले जाइएगा और बना दीजिएगा स्टोन का पिचिंग। कितना में मोटा है, छः सौ एम एम, है ना, कितना में मोटा है मेरे भाई, छः सौ एम एम स्टोन का पिचिंग। और देखिए स्टोन का पिचिंग कर दिया, है ना, ये आप लोग सबको पता है, आप लोग ब्रिलियंट लड़के हैं, हमको पता है, मेरे साथ जितने लड़के जुड़े हैं सब ब्रिलियंट हैं। थोड़ा सा हम समझाते हैं, लड़के ज़्यादा समझ जाते हैं, है ना, बहुत अच्छी बात है। देखिए ये क्या हो गया आपका स्टोन का पिचिंग हो गया। उसके बाद इसके नीचे आएंगे हम दो सौ एम एम, सॉरी चार सौ एम एम क्या देंगे, ग्रेवल का भर देंगे, क्योंकि फाउंडेशन देने के लिए मतलब स्टोन को सपोर्ट देने के लिए हम क्या भर देंगे, हम ग्रेवल भर देंगे। तो ग्रेवल को थोड़ा हम रेड से बनाते हैं, ये थोड़ा त्रिभुज टाइप में बना दीजिएगा आप ग्रेवल, ठीक है। अभी देखिए, अभी आप देख रहे होंगे सिर्फ होमोडी-, होमोजीनियस टाइप डैम, अभी आपको कोई अंतर नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। सारी चीज़ें दो, जो इसमें दिया था बन गया है। हम एक बार क्या करते हैं, इसको लिख देते हैं, यहाँ लिख दीजिएगा छः सौ एम एम ठीक स्टोन पिचिंग, है ना, स्टोन, स्टोन पिचिंग, ठीक है। ये क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे फोर हंड्रेड एम एम ठीक ग्रेवल, है ना, क्या हो जाएगा आपका ग्रेवल हो जाएगा, ठीक है। अब समझिएगा, यहाँ आप जानते हैं दस मीटर इधर आएंगे, है ना, सारी चीज़ें हम बता चुके हैं पिछले वीडियो में, नाइन्टी डिग्री पर। यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका स्टोन का पिचिंग, लिख दीजिएगा यहाँ आप स्टोन पिचिंग, क्या हो जाएगा आपका स्टोन पिचिंग, ठीक है। अब समझिएगा यहाँ क्या फाउंडेशन बनाना है ना, वैसे बना दीजिएगा अपने मन से, ठीक है। इसमें क्या करना है आपको पिचिंग कर देना स्टोन का ही। इसका साइज होता है छः मीटर टोटल लंबाई रहेगा, आप ऐसे बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका रेडी हो गया डैम। अब समझिएगा इतना प्रोसेस तो हमको तीनों डैम में करना है, या फिर वो होमोजीनियस टाइप डैम हो, या फिर वो जोन्ड टाइप डैम हो, या फिर आपका diaphragm टाइप डैम हो, है ना। तो ये आपका diaphragm टाइप हो, तीनों हो, इतना तो करना है, इसलिए क्या किया वीडियो को स्किप कर दिए हैं। तो आप लोग देखिएगा, यदि आप सत्रह नंबर अठारह नंबर क्लास देखे होंगे तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा, तो आप चले जाइएगा उसको देख लीजिएगा, दोबारा उसी चीज़ को बताएं वो टाइम वेस्ट हो जाएगा आपका, ठीक है। अब समझिएगा अब क्या करेगा, जैसे आप देखें तो जोंड वाले में एक अलग से डाटा मिला था, इसमें दे देगा आपका कट ऑफ, क्या देगा कट ऑफ हाइट, क्या देगा आपका कट ऑफ हाइट, है ना। कट ऑफ हाइट में क्या देगा आपका कट ऑफ वाल, है ना, क्या लिखेगा ये कट ऑफ वाल लिख देगा। इसमें दो डाटा देगा, एक देगा टॉप विड्थ देगा तब, एक देगा आपका बॉटम विड्थ, है ना। और देने का चांस नहीं है, ये आपको याद करना पड़ेगा। ये मान लेते हैं आपका तीन मीटर दे देगा और ये दे देगा आपका पाँच मीटर, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, अब क्या करेंगे कट ऑफ विड्थ, अभी हम समझेंगे इसको बनाते क्या है ना। अब देखिए क्या करेंगे, हम यहाँ से एक लाइन खींचेंगे छः मीटर के बीच में तीन पे, उसके बाद हाइट दे, दे सकता है नहीं देगा तो आप मन करे तो ऊपर से जा सकते हैं, मन करे तो ऊपर से, जैसे आप जोंड में गए थे, या फिर एफ एस एल से थोड़ा सा ऊपर जा सकते हैं, यानी जहाँ से ए शुरू किए हैं आपका ग्रेवल स्टोन का पिचिंग। कितना इधर जाएंगे इस लाइन से, कितना है टॉप विड्थ तीन मीटर, तो डेढ़ इधर चले जाएंगे और डेढ़ इधर चले जाएंगे। फिर नीचे कितना जाना है आपको पाँच मीटर, इस लाइन से ढाई इधर और ढाई इधर, है ना, दोनों को क्या करेंगे आप मिला देंगे। अभी हम समझेंगे इसके बनाते क्या हैं, ठीक है। अब देखिए ये हो गया कट ऑफ वाल। हम ये कहना चाहते हैं कि आप इसको यहाँ तक भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर आप इसको हाइट जितना दे देगा एफ एस एल से थोड़ा ऊपर तक जा सकते हैं, कुछ भी जा सकते हैं, इसमें इशू नहीं है। अब देखिए देखिए अगला देगा आपका cut off, cut off height, क्या देगा आपका कट ऑफ हाइट, ये मान लेते हैं हम ढाई मीटर है, क्या है आपका ढाई मीटर। इसका मतलब क्या हुआ कि ढाई मीटर इससे नीचे आना है। इससे क्या फ़ायदा होता है ना, हम यहाँ लिख दे रहे हैं कट ऑफ हाइट कितना आपका ढाई मीटर है। इसका मतलब क्या हुआ कि देखिए एक ये जो कट ऑफ वाल है ना, एक कट ऑफ वाल ये आपका STEEL का, सॉरी STEEL का रहे हैं, ये आपका स्टोन का हो सकता है, ये आपका कंक्रीट का हो सकता है, ये आपका ब्रिक मशीनरी का हो सकता है, ये आपका क्ले का हो सकता है, ये किसी का भी हो सकता है, किसी एक मटेरियल से, जो मटेरियल आपका इम्परवियस होना चाहिए, है ना। यहाँ सब दिखा दीजिएगा, ये आपका फीलिंग का है, ये आप दिखा दीजिएगा, ठीक है।
है ना। तो एक किसी का भी हो सकता है आपका, मतलब कि ईंट चिनाई या फिर पत्थर का या फिर कंक्रीटिंग का या फिर क्ले का हो सकता है, जो इम्परवियस हो। अब यहाँ से कितना नीचे आ जाएंगे हम, ढाई मीटर, यानी देखिएगा कितना आ गए हम, ए वाला ढाई मीटर आ गए, दो दशमलव पाँच मीटर, है ना, ढाई मीटर आ गए, ठीक है। ढाई मीटर के बाद इधर भी आप चल सकते हैं ढाई मीटर, यानी चौड़ाई भी कट ऑफ वाल का जो नीचे चौड़ाई वो भी ढाई मीटर ले लीजिएगा। चौड़ाई और ऊंचाई लगभग समान ले लेता है, कोई ज़रूरी नहीं है, आप कितना भी ले सकते हैं। तो एक चौड़ाई दिया ढाई मीटर, ए, ए चौड़ाई हम लिख ले रहे हैं दो मीटर, कितना दो मीटर। जो लाइन आए थे, जो आप लाइन आए थे उससे एक मीटर इधर, एक मीटर इधर हो गया आपका दो मीटर। और यहीं से क्या करेंगे, एक संबंध एक का ढाल चलेंगे, एक संबंध एक का ढाल चलेंगे तो एक कहीं इधर मिलेगा, एक संबंध एक कहीं इधर मिलेगा, जहाँ मिले, ठीक है। एन एस एल पे क्या चल देंगे इस तरह, बात को समझे। एक कट ऑफ वाल का यूज क्या है भी बता दे रहा है, है ना। इसको क्या करना है, थोड़ा आगे बढ़ा देना। अब इसके नीचे क्या है, इसके नीचे, इसके नीचे क्या है आपका, लिख देना है आपका रॉक लिख देना है, चट्टान है इसके नीचे। उसी पर क्या किया है, एक तरह सा एक इसका काम करेगा, ये जो इम्पर एक कट ऑफ वाला है, एक तरह एक तरह से इसके फाउंडेशन का काम करेगा, क्योंकि ये क्या है आपका कंक्रीट का है या फिर क्या है आपका एक कंक्रीट का है या फिर स्टोन का है या फिर ब्रिक मेसनरी है, तो उसका फाउंडेशन का काम करेगा पहला। क्योंकि ये देख रहे हैं ये नेचुरल सरफेस लेवल से क्या है नीचे है, इसको आगे बढ़ा दीजिएगा, क्योंकि ये नेचुरल सरफेस लेवल से नीचे है, ये फाउंडेशन का काम करेगा इसका। लेकिन मेन काम इसका फाउंडेशन का नहीं होता है। मेन काम क्या होता है अभी हम बता दे रहे हैं आपको। ए रॉक हो गया, ये बेड रॉक कर सकते हैं इसे, है ना। यानी फाउंडेशन को आप जानते हैं कहाँ टिकाते हैं, जहाँ थोड़ी बहुत वो मिट्टी हो, क्या बोलते हैं कि थोड़ा कठोर मिट्टी हो, तो बेड रॉक पर इसको टिका दिया फाउंडेशन को। अब समझिएगा, है ना, आप समझ सकते हैं, इसलिए लिख सकते हैं कट ऑफ हुआ है ना। अब समझिएगा, अब देखिए क्या होता है ना, अब इसको हम गंदा करेंगे, ये आपका रेडी हो गया, आपका drawing रेडी हो गया, आपका डायफ्राम टाइप, इसे डायफ्राम लिख सकते हैं, कट ऑफ वाला या फिर डायफ्राम कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब हमको ये समझना है कि भाई इसको हम क्या मेन रीज़न क्या, अब देखिए जब पानी इधर है ना, ये वाला पानी क्या होता है, इधर से रिस करके कहाँ जाता है, इधर जाता है। इसको थोड़ा बड़ा बना देता हूँ। अब क्या होता है ना, आप जानते हैं हाइड्रोलिक ग्रेडियंट क्या होता है, I equal to head loss upon में लेंथ। जब लेंथ बढ़ेगा तो हेड लॉस हाइड्रोलिक ग्रेडियंट क्या होगा आपका, क्या होगा आपका घटेगा, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट घटेगा। इनका इसका मतलब जब पाइप फेलियर होता है, अब सॉइल मैकेनिक्स में पढ़े होंगे, जब पाइप फेलियर होता है और पाइप फेलियर होने का चांस कम हो जाता है। अब ये घटेगा कैसे, जब इधर से पानी सीपेज के द्वारा इधर से जा रहा था, अब क्या हो गया, कट ऑफ वाल बन गया, है ना। एक कट ऑफ वाल बनने के कारण देखिए एक क्या होगा, यहाँ से अब ये तो वाल बन गया, यहाँ से अब इस तरह होके जाएगा, कैसे जाएगा, ये इस तरह होके जाएगा, क्योंकि दो मीटर तीन मीटर काफ़ी ज़्यादा लेंथ हो जाएगा।
तो क्या हो गया, इसकी लेंथ बढ़ी, ए वाली लेंथ क्या हो गई, बढ़ गई। ए वाली लेंथ बढ़ने से क्या होगा, इसका हाइड्रोलिक ग्रेडियंट क्या हो जाएगा आपका, कम हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, ये आपका पाइप फेल्योर से बच जाएगा। मेन रीजन नीचे देने का यही है इसका, ठीक है। बाकी आप नहीं भी देते हैं लेकिन ऊपर आप बना देते हैं तब भी चल जाएगा, ठीक है। यहाँ क्या लिख देंगे आप, ब्रिक मेसनरी या फिर स्टोन मेसनरी, है ना, कुछ भी लिख सकते हैं। तो यही था सिंपल आपका। तो आप देखे होंगे कि homogeneous type dam, zoned type dam और diaphragm टाइप डैम में ज़्यादा अंतर नहीं है। बाहर का स्ट्रक्चर तीनों का सेम है, आपको यहाँ डिफरेंट मिलेगा, एक का डायरेक्ट आंसर दे देगा और दूसरे का आर डायरेक्ट डाटा मिलेगा और दूसरे का आर एल के टर्म में डाटा मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आप क्या देखेंगे कि अंदर का डायफ्राम में कुछ नहीं करना, सॉरी होमोजीनियस में कुछ नहीं करना है, जोन्ड में अलग अलग जोन मिल गया था। एक क्या होता है, ये सबसे मजबूत होता है, एल ए क्या होता है, बीच में इसके दीवार चला सकते हैं। अब पता है आपको दीवार ऊपर से तक जा सकते हैं, नीचे तक जा सकते हैं, इस दीवार की मोटाई एक समान भी रख सकते हैं, है ना, बहुत तरह से होता है। कहने का मतलब अगर डाटा नहीं देगा तो इस दीवार की मोटाई एक समान भी रख सकते हैं, इस दीवार की मोटाई एक समान भी रख सकते हैं। बात को समझ रहे हैं ना? तो ऐसा आप समझ सकते हैं। थोड़ा बहुत इधर उधर बनता है, आप जैसे मन करो वैसा बना लीजिएगा। डाटा दे देगा ठीक है, नहीं डाटा देगा तो आपको जो सूटेबल लगेगा आसानी से जो बन जाए उसको क्या करना है, आपको ड्रा कर देना है। तो आपका डैम कंप्लीट हुआ। अगले टॉपिक को हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। Good luck.